लेकिन आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि कायरब होस्पिटल में भड़ती है उसके दिल में छेद है जिस कायरब नायरा कायरब की हालत को देखकर परिशान हो जाती है क्योंकि उसके पास कायरब के इलाज करवाने के लिए पैसे कम पड़ गए है ऐसे मैं उसे समझ नहीं आ रहा है कि वो क्या करे फिर उसे समझ आता है कि इस हालत में एक ही शक्स है जो उसकी मदद कर सकता है और वो है कार्तिक, कार्तिक ही कायरब का इलाज करा सकता है वहीं दूसरी और गोएंग का हाउस की बात करें तो गोएंग का हाउस में सभी वेदिका की महदी की रसमें में बिजी हैं जिस कारण सभी बहुत खुश भी नजर आ रहे हैं उसी दोरान कार्तिक के पास एक फॉन आता है लेकिन कार्तिक call attend नहीं कर पाता है और ये call होता है Naira का कार्तिक एक call ना उठाने पर Naira रोने लगती है तभी वंश की नजर कार्तिक के phone पर पढ़ती है और वो जैसे ही कार्तिक को बताता है तभी कार्तिक उसे डाटते हुए phone जीन लेता है ऐसे में ये देखना दिल्चस्प होगा कि क्या नायरा कार्तिक को दोबारा कॉल करेगी या फिर कार्तिक उसी नमबर पर फिल से कॉल बैक करेगा क्या कार्तिक जान पाएगा कि ये कॉल नायरा का था फिलहाल के लिए इतना ही आगे की कहानी जानने के लिए देखते रहें नेक्स्ट नाइन लाइफ से प्रांशी की रिपोर्ट